डंडी से बिंदु कुमार की रिपोर्ट डंडी प्रखंड कार्याले के सभागार भवन में विदाई सा समान समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें स्थानांतरित सीओ चोनाराम हेंब्रम को भाविनी विदाई दी गई इस दौराम प्रखंड कर्मियों वजन प्रतिनिदियों के साथ थाना प्रभारी शबाज अंसारी ने स्थानांतरित अंचल अधिकारी चोनाराम हेंब्रम को अंग वस्त्रव माला पहना कर समानित किया कारिक्रम को संबोधित करते हुए स्थानांतरित अंचलादिकारी चोनाराम हिंब्रम ने कहा कि सरकारी सेवा में आने के बाद ट्रांसफर पोस्टिंग एक समान प्रक्रिया होती है जिससे पत्स्थापना के बाद सभी लोगों स्थानांतरित होते रहता है उन्होंने कहा कि अंचल कार्याले के स्थापना के बाद डंडी अंचल कार्याले में मेरी पहली पत स्थापना हुआ था इस दोरान किसी भी जमीनी विवाद को दोनों पक्षों को बैठा कर समस्या का समाधान करने का प्रयास किया ताकि किसी भी तरह के आपसी विवाद व लड़ाई जगडा की समस्या उत्पन न हो वही उन्होंने कहा कि इस कारे में अंचल कर्मियों का काफी सहयोग रहा वही उन्होंने कहा कि यहां के लोग काफी मिलनसार वव्याभारिक है लोगों ने जो समान मुझे दिया उसे कभी बुलाया नहीं जा सकता कारिक्रम को संबोधित करते हुए नवपत स्थापित बीडियो जागो महतो ने कहा कि अंचलाधिकारी चोनाराम हेंब्रम के विभागिय कारे के दोरान एक साथ मिलकर काम करने का मौका मिला वे व्यक्तित्व के धनी व्यक्ति है इंका क्रियाकलाप बहुत अच्छा रहा है वही उन्होंने कहा कि सभी के सहयोग से प्रखंड के विकास की गती आगे बढ़ाया जाएगा ततपश्चाथ स्थानांतरित आंचल प्राधिकारी चोनाराम हेंब्रम ने नव पत्स्थापित अंचल आधिकारी जस्वंत नायक को प्रभार सौपा वही जागो महतो ने प्रखंड विकास पदाधिकारी का प्रभार ग्रेहन किया इस मौके पर थाना प्रभारी शाबाज अंसारी, प्रधान सहायक उमेश कुमार, आंचल सहायक नुमान अंसारी, राजस्व कर्मचारी इंडेश्वर बैठा, संतोष कुमार यादव, अर्विंद महली, प्रमुख प्रतिनिधी घुर्बिगान बैठा, उप्रमुख रामाश प्रशीश प्रसाद, करीमन पन्ना, पंचायत सिवक सुनील कुमार, ज्यानिंद्र कुमार सहित काफी संख्या में लोग उपस्थित थे। पब्लिक स्कूल में आगामी सत्र 2024-25 के लिए कक्षा प्री नर्सरी से कक्षा आठ तक का नामांकर्ण प्रारंभ हो चुका है। हमारा पता है ऑक्सफोर्ड पब्लिक स्कूल नरायनपूर, पंडवा, गढवा, हमारा संपर्क सुत्र है 9031-4747-4750